मैंने अपनी जिंदगी में जादा किताबे नहीं पढ़ी क्योंकि मुझे विरासत में गरीबी मिली थी हाँ लेकिन मैंने रमायन जरूर देखा था और इससे बहुत प्रभावित भी हूँ जिस तरह भगवान श्री राम ने विपत्ती काल में राम सीतू का निर्मान कर पैदली अपनी सेना की साथ लंका तक का सफ़र तै कर लिया था उसी तरह मैं भी आज अपने परिवार की साथ मीलो का सफ़र तै करके अपने गाउँ जा रहा हूँ मैं भारत का मजदूर हूँ, शायद इसलिए मजबूर हूँ आज मेरे बच्चे की सर पर उसकी वजन से भी जादा भारे भरकम मोट्रियों का बोज है उसकी नन्ही नन्ही कत में इन बड़े शहरों की हाईवे की चौड़ी सड़कों को नाप नहीं पाती पर बार बार इन सड़कों पर बैठ जाता है और रोकर कहता है पापा मैं बहुत ठक गया हूँ, मेरे पैरों में दर्ध हो रहा है मुझे भूक लगी है, उसकी ये शब्द सुनकर मेरा मन जो उठता है लेकिन क्या करूँ, मैं भारत का मजदूर हूँ, शायद इसलिए मजबूर हूँ मेरी पत्नी नौ मैने की गरपती है इस करोना काल में हमारे परिवार की भोग से अकाल मिर्तियों ना हो जाए इसलिए वो भी हमारे साथ पैदल ही मीलों का सफ़र तै कर रही है अभी एक घंटे पहले ही उसे प्रसफ पीड़ा शुरू हूई थी अब वह मेरी आँखों के सामनी खून से लटफ़त पड़ी है दड़ से छटपटा रही है बच्चा गर्व से बहर आ चुका है बहुत कमसोर है और अभी तक उसकी नाभी भी नहीं कटी है ऐसे इस्तिति में मैं क्या करूँ मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा दूर दूर तक मदद के लिए कोई भी नज़र नहीं आता मेरे मित्र तो मेरे साथ है लेकिन वह डॉक्टर तो नहीं मेरी आँखों के सामने मेरी पत्नी और मेरा बच्चा दोनों तडब कर मौत के मुझ में चले गए और मैं सर पर हाथ रख अपनी बदकिस्मती का मातम मनाते रहा मैं भारत का मजदूर हूँ शायद इसलिए मजबूर हूँ इस करोना काल में मैंने कैसे कैसे दिन देख लिये मुझे जखमी हालत में ट्रक में सवों के साथ बैठा कर अपने राज्य भेजा गया कि कहीं मैं घर जाने से पहले खुद ही एक शव में तबदील ना हो जाऊं इस्टेशन पर पड़ी अपनी मा के शरीर के साथ मेरा बच्चा अठखेलियां करता रहा और इंतजार कर रहा था कि मा जागीगी तो उसे कुछ खाने के लिए देगी लेकिन उस मासुम को क्या पता था कि मा तो कब का मर चुकी है कड़कती धूप और तड़कती भूक ने उसे कभी न जागने वाली कहरी निंग सुला दिया है मैं भारत का मज़दूर हूँ शायद इसलिए मजबूर हूँ कल तक मैंने गाड़ियों की पहियों तले जानवरों को रौन्दे जाते हुए देखा था लेकिन आज तो मैं खुद इन पहियों तले रौन्दा जाने लगा हूँ निरंतर चलते चलते जब मैं ठक गया तो रेल की पट्रियों को अपना तक्या बना सो गया नींड इतनी गहरी थी कि ट्रेल मेरे उपर से गुजर गई और मुझे पता तक नहीं चला जब हूश आया तो मैंने देखा कि मेरा शरीर टुकड़ों में पट्रियों पर बिख़ा पड़ा है मेरी रोटी दाल जो मेरे पेट की आग बुझाने वाले थे अब वह भी मेरे खून में संचुके थे कई नेता आये उन्होंने एक दूसरे पर कीचण उच्छाला कुछ ने फिल्में भी बनाई और उसे यूट्यूब पर लॉंच भी किया मगर मेरे स्तिथी में कोई परिवर्टन नहीं आया मैं मौत की राह पर चल रहा था और आज भी चल रहा हूँ मैं चिलचिलाती धोप और खाने की जगा पेट में पस्ती आतों से जूज रहा हूँ मैं कल भी लाचार बेबस और भूखा था और आज भी लाचार बेबस भूखा हूँ मैं कल भी अपने जान हथेली पर लेकर गूमता था और आज भी अपने जान हथेली पर लेकर गूमता हूँ हाँ मैं भारत का मजदूर हूँ शायद इसलिए मजबूर हूँ अब लॉकडाउन खुल चुका है मुझे फिर से वापस लोटना होगा पहले मैंने अपने गाउं आने के लिए संघर्ष किया और अफिर से बड़े शहरों की ओर जाने के लिए संघर्ष करूंगा मुझे पता है करोना का संकट पहले से भी कई गुना जादा बढ़ चुका है पर क्या करूं? मजदूर हुना मुझे पता है कि भूग की आग क्या होती है भूग की आग में तिल-तिल तड़ब कर मरने से असान मौत कुरूना की मौत मरना है मुझे पता है जिस तरब मेरे कुछ भाईयों ने घर लोटते वक्त अपनी जान गवाई थी उसी तरह उन्हें अब शेर आते वक्त भी शायद अपनी प्राणों की आहूती देने पड़ जाए पर हम सरूर जाएंगे मेरा भी घर परिवार है छोटे-छोटे बच्चे है मजदूर हूँ तो क्या हुआ? मेरे बच्चों की भी शौक है I.S. I.P.S. इंजिनियर बनने का उनका भी सपना है और सपने तो गरीबी के गुलाम नहीं होते न गरीब पैदा होना गलत नहीं है पर अपने गरीबी से लड़े बिना हार मान कर एक गरीब की ही मौत मर जाना गुना है मैं अपने गरीबी से जी जान लगा कर लड़ूंगा और अगर हार गया तो खुद को यह कहकर तसली दे दूंगा कि हाँ मैं भारत का मजदूर हूँ शायद इसलिए मजबूर हूँ ये वीडियो अगर आपकी दिल को छूग गया हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक यू सो मच इस वीडियो को अपना समय देने के लिए